इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गॉल ब्लैडर स्टोन बनते ही क्यों हैं और क्या आप गॉल ब्लैडर स्टोन को बनने से पहले ही रोक सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, थोड़ा डिटेल में हम इस बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम समझ लेते हैं कि गॉल ब्लैडर का फंक्शन क्या है और ये पथरी बनती क्यों है। एक्चुअल में गॉल ब्लैडर जो है हमारे शरीर को नेचर ने एक रिजर्वायर के तौर पे दिया है। पित्त या जिसको बाइल जूस कहते हैं वो हमारे भोजन को पचाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। जब भी आप कोई फैटी भोजन, चिकना भोजन करते हैं तो ज़रूरत के हिसाब से ये बाइल जूस गॉल ब्लैडर के अंदर से निकल के आ जाता है और आपके जो फैट है या जो चिकनाई है भोजन के अंदर उसको आंत में जाके, छोटी आंत में जाके पचाने में मदद करता है। एक्चुअल में ये जो बाइल जूस है वो आपके लीवर के अंदर बनता है और धीरे धीरे ये आपके गॉल ब्लैडर के अंदर इकट्ठा होने लगता है और जब जरूरत होती है उतना ही जरूरत के हिसाब से गॉल ब्लैडर बाइल जूस आपकी आंत में भेज देता है। ये तो नॉर्मल फिनोमिना है। लेकिन अगर आपके खाने पीने की आदतें ऐसी हो कि आप बहुत ज़्यादा चिकना खाते हैं या आप पानी बहुत कम पीते हैं या आप सिट्रिक फ्रूट्स का इस्तेमाल कम करते हैं या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे आपको कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बनता है, तो फिर ये पथरी बनने का कारण हो सकते हैं। एक्चुअल में जो बाइल जूस है अगर किसी वजह से वो गाढ़ा होने लगे, सूखने लगे या वहाँ पे कुछ दूसरे पार्टिकल्स इकट्ठे हो जाएं किसी दूसरी चीज़ के, किसी पिगमेंट के, तो या तो जो बाइल जूस है वही वहाँ पे इकट्ठा होने लगे, गाढ़ा हो जाए, किसी से रुकावट आए, तो वहाँ पे आपकी पिगमेंट स्टोन बन जाएगी। और अगर वहाँ पे गॉल ब्लैडर के अंदर आपकी कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा हो जाए, क्योंकि बाइल जूस के अंदर भी कोलेस्ट्रॉल की अच्छी मात्रा होती है, तो वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाए तो फिर ये स्टोन का फॉर्मेशन ले लेते हैं। हालांकि शुरुआती दिनों में ये बहुत थिक या बहुत ही सख्त नहीं होती है स्टोन्स, सॉफ्ट होती हैं, मल्टीपल स्टोन्स हो सकती हैं, लेकिन धीरे धीरे जब ये परत दर परत यहाँ पे कुछ जमा होने लगते हैं पार्टिकल्स और ये ज़्यादा कंसंट्रेट होने लगता है तो फिर ये एक पत्थर की फॉर्म में आ जाते हैं। वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अगर आप पानी कम पीते हैं तो ये गाढ़ा होने लगता है, या आपके अंदर कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादा मात्रा होती है शरीर में, आप बहुत ज़्यादा चिकना भोजन करते हैं, या आपके अंदर एलडीएल कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, या आप मोटे हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि जो लोग मोटे होते हैं उनमें पथरी ज़्यादा बनती है पित्त की। एक रूल भी कहा जाता है कि अगर आप फीमेल हैं, फर्टाइल हैं, फिफ्टी पार कर चुके हैं और आप फैटी हैं तो आपको गॉल ब्लैडर स्टोन बनने का ज़्यादा खतरा होता है। तो ऐसे लोग जो चिकनाई जिनके अंदर ज़्यादा हो और वो चिकना भोजन भी करते हैं, उनमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे पथरी बनना शुरू हो जाती है। या आगे आपकी जो कॉमन बाइल डक्ट है उसमें कोई रुकावट हो जिससे पूरे का पूरा बाइल जूस बाहर ना निकल पाए और वहां पे बाइल जूस पड़ा रहे, तो उससे पिगमेंट स्टोन बनने लगती है। क्योंकि अगर ये यूज होता रहेगा तो निकलता रहेगा, नया बाइल जूस आएगा, लेकिन अगर आपका गॉल ब्लैडर बाइल जूस से भरा है, वो पूरी तरह से यूज नहीं हो रहा है, तो वहां पे पिगमेंट स्टोन बनने का खतरा बन जाता है। तो ये तो हमने बात कर ली कि ये बनती क्यों। अब इसको अवॉइड कैसे किया जा सकता है? अवॉइड करने का सिंपल सा तरीका है कि आप पानी बहुत ज़्यादा पिएं, सिट्रस फ्रूट्स का, सिरके का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और चिकने भोजन कम खाएं। अपने वजन को अगर आप कम कर लेंगे तो आपको गॉल स्टोन बनने का खतरा बिल्कुल ही कम हो जाएगा। और इस तरीके से आप देखेंगे कि अगर आपकी गॉल ब्लैडर पथरी है भी तो शायद उसके साइज को भी आप रिड्यूस कर पाएं। अगर आपने अपने गॉल ब्लैडर के स्टोन को बनने से रोक लिया तो आप बड़े खतरे से बच सकते हैं, क्योंकि अगर गॉल ब्लैडर स्टोन ज़्यादा बड़े हो जाते हैं तो फिर सर्जरी ही उसका एक उपाय होता है। और कई बार गॉल ब्लैडर स्टोन अगर आपके गॉल ब्लैडर में इम्पैक्ट हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, तो ये गॉल ब्लैडर के कैंसर और फिर बाद में लीवर के कैंसर का भी कारण बन सकते हैं। तो मैं आपको डराने के लिए नहीं कह रहा हूँ, हाँ आपको प्रिवेंशंस और प्रिकॉशंस जरूर लेने चाहिए सो दैट आप इस तरह की खतरनाक बीमारियों से बच सके। अगर आपको ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर लें, शेयर करें, दोस्तों को जरूर शेयर कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो दैट इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहें। थैंक यू, धन्यवाद।